गुड मारी ओल फियो लास्ट टाइम सेंटर ओफ मास का हमने इंट्रूश किया था कंसेप्ट आप अल्सो कुछ प्रॉब्लोंस भी मेरे खाल से मैंने सौल किया था सौल एक्जाम्पल में नंबर 122 शायद नहीं किया था लेकिन 122 है 123 आज सौल एक काम करते हैं 122 आव अटेक कर लेंगे अगर 124 में कर लेता हो और बागी के 2300 इंपल्स भी मैं डील कर लेता हो इसमें इसमें वाट इस गीवन दैं एक एसल मॉलेक्यूल सब्सक्राशन पिर और सब्सक्राशन पने नुकलिया था था इंपल्स गार्व नेरी अटाशन प्रश्वाण नेरी आवड डिख लेकिन के देख लिए जाब इन दस्वान बिल्टीफों ले उस से भी आप थाइप्रिजिन एटम कुलोरी दोनों के बीच में दिस्टंस है 1.27 एंग्स्टों मिन्ट्स सेंटर ऑफ मास में फिर देफिनिटी खुशर तो थाइबियर मॉलेक्यूल है यहां पर है सेंटर ऑफ मास से इसको मैं बुलता हूँ आज एज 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 बी इनका ये भी कहिना है कि मास ऑफ क्लोरेन सेंटर ऑफ मास निकालने का तरीका आपको कैसा रहेंगा सिर्फ दो पार्टिकल जैसा मान लेंगे अपर यह दिस्टंस अगर में लेंता हूँ आगा एज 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 आरवन और इस एज एज आरटू हम बोलेंगे मा इंटो आरवन इस इकोल टो एंटी इंटो आरवी तक रॉस तो सॉल्ट प्रॉब्म पिर अटिवेटि उसका दिस्टंस पर निकाल लेंगे हैं तो यहां पर आएंगा इसको वन एंट टू करके मान कर लेंगा हूँ मास अट्रॉरीन अट इस इस मास अट्रॉजन तो यहां पर आएंगा हमारा M1 R1 is equal to M2 R2 यह फॉर्मुला यूस कर सकते हैं तो यह फॉर्मुला यूस कर सकते हैं R1 मुझे निकाला हैं So that will be equal to M1 R1 this is equal to M2 R minus R1 A distance R2 किता हैं now R minus R1 And so we have M1 R1 is M2 R into M2 R1 So we have this to be equal to M1 R1 plus M2 R1 is equal to M2 R So we have R1 R1 is equal to M2 upon M1 plus M2 R 35.5 times M1 and this is equal to M1 plus 35.5 times M1 into R which is 1.27 extra minutes M1 will get cancelled or Mujhe bilhenga R2 is 35.5 upon 36.5 into M1 M1 cancel ho जाएके Common निकालने के पाद यहां से Multiplied by So well whatever the answer comes up to be equal to This will be slightly less than 1.27 by using the log table you can definitely solve this Next problem चो मुझे deal करना है which is important here It is 125 यहां कैसे deal करने के देख लीजा आप Three thin walls uniform hollow spheres the radia is given to as 1, 2 and 3 Are located at the centers around the three vertices of the equator triangle Of side 10 cm तो अभी आपको निकालना है We want to locate the center of mass तो Let us say सबसे बेरे ट्राइंगल बना देता हूँ Say this is the equator triangle इसको मैं origin लेता हूँ These are the spiarse gels इसका radius सबसे काम है A, B & C Mark कर लेता हूँ This is A, B & C इसको मैं लेता हूँ as the original letters से तो मेरा interest यह रहेंगा अभी How to get the coordinates of the point तो सबसे पहले coordinates of the point लेने के लिए एक काम करता हूँ मैं perpendicular drop कर देता हूँ यहां से ऐसा और यह पाथ यह है मेरा y-axis This is the x-axis और मुझे अगर इसका coordinates चाहिए of the center of mass center of mass is at the center तो आप इसको इन पार्टिकल्स करके टीर कर सकते हैं मास्सोज मिशन डिसाइड ना हूँ तो अभी यहां पर देख लीजे इसका coordinate क्या रहेगा 10 cm length है तो यह 10 0 रहेगा यह distance किता रहेगा This will be definitely equal to 5 cm तो इसका x coordinate आएगा 5 cm और y-coordinate डिकाते ले क्या करेंगे देख लीजे यह 60 degrees है AD करके मांग कर लेता हूँ I'll say that sin of 60 degrees is equal to AD upon this side upon AC So AD is equal to sin of 60 into AC sin of 60 का मतलब होता है root 3 by 2 multiplied by 10 तो आपको answer देख 5 root 3 that is equal to AD तो इसका मतलब होता है कि y डिकाते हाइट तो य-coordinate is equal to 5 root 3 दो तिन बाते समझ ले कि आप दो तिन बाते समझ ले कि आप this is equal after triangle sphere जैसे रखे it is soon very clear अब आप देखेंगे यहाँ पर इसको मैंने origin लिया तो यह बन गया 00 x-coordinate किता रहेंगा 10 और यह 0 this is equal to 5 तो x-coordinate बन गया 5 और y-coordinate निकालनी के लिए मैंने 80 is equal to sin 60 into c you got this result I should do one thing now I'll rub this portion now what about the masses now masses is not given to you अब आप देहेंगे R A the radius of the sphere at that is equal to 1 cm R B is equal to 2 cm and R C radius is equal to 3 cm now what is the surface area of the sphere that is equal to 4 pi R square the radius is sigma is equal to mass per unit area it is mass per unit area so that will be equal to total mass जो भी रहेंगा उसका upon the area which is 4 pi R square sphere के area किता है 4 pi R square to mass per unit area will be equal to mass divided by 4 pi R square so mass of the sphere of radius 1 cm will be sigma into the area 4 pi of the sphere of radius 2 cm will be sigma into 4 pi into 2 square mass of the sphere of radius 3 cm will be equal to what? will be equal to will be equal to into 4 pi into 3 square this is what you get so now you can see mass of the sphere of radius 1 cm I have marked as ma this is marked as mp this is marked as mc upon ma is equal to what? it is equal to 2 square so I will put it like this mp is equal to 4 times ma mc upon ma you can see you can see mc that is 3 square so mc is equal to 9 times ma mp try to follow the result here mass of the sphere of radius 1 will be equal to mass per unit area multiplied by area you can see mass per unit area multi-period area multi-period area then you can see here you can see mp that is mc we can see clear mp upon ma and mc upon ma and mc upon ma you can see so we shall use this result now so I this it is clear and clear all the particles now now this is I say this is a particle जिसका मास कॉंसेंट टिटेट है यहां पर अंट इसाइट अगेर पार्टिकल जिसका मास कहां पर अंट टिटेट है तो अब कुछ निया आपको X Y Z कॉदिनेट निकालना है और फॉर्मुला पर बलेख लेता हूं स्वेल एलाइक तो दूए ना कम से कम इदर का ओशन तुम्हे विटा देता हूं हाँ सो दो X कोदिनेट इस इपल दो M A इंटो X 1 करके लिखता हूं या X A प्लस M B इंटो X B M C इंटो X C अपॉन दो टूटल मास M A प्लस M B प्लस M C अपर दिस M A जैसा है वैसा लिखेंगे आपकर उसका X कोदिनेट क्या है इस इपल टो 5 प्लस M B के जैगे में मैं लिखूगा 4 x M A का लिखा मैं 4 x M A लिख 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 लिखेंगे और उसका X coordinate क्या है इस इक्वल टू जीरो यहां पर मैं लिखोंगा M A 4 ताइम्स M A प्लस 9 ताइम्स M A लेट सी वाट ताइम्स एक्वल टू वो तो जीरो बन जाएंगा M A को यहां से बाहर निकाल दिया मैंने सब्सक्राइब है सब्सक्राइब है सब्सक्राइब करें लिखोंगा M A यह भी कैंसल सब्सक्राइब करते हैं तो मुझे मिलेंगा दो सब्सक्राइब करें यहां पर और इधर साथ सब्सक्राइब करें बागी के टर्म्स आप डेफिरेंटी देख लेएंगे मास पर स्पर अपर इधर स्प्सक्राइब करें मास करें अधर बटी पड़िए इंग जिसका रीज दो है तो यहां पर टू स्क्राइब तीन है तो थीन स्क्राइब अल्टिमें गार्थिस रिजल्ट MP is equal to 4 times MA and MC is equal 9 times MA फिर मैंने formula यूज किया mass of the first into coordinates x coordinate of the first mass of the second x coordinate of the second mass of the third x coordinate of the third total mass तो हमने का किया है MP के जगे में substitute किया 4 times MA और MC के जगे में 9 times MA and you got the result let me just check this इसका x coordinate आरा है equal to 45 well blunder is here it is 44 upon 14 which is 22 upon 7 तो बागी ताभी आप निकाल लेंगे I think that's enough now next problem और interesting उसको भी टील कर लेते now for 126 locate the center of mass of the three particles at the corners of the equilateral triangle मेरे खाल से यहां कर भी मुझे साथ discussion के जरूद नहीं है 126 number again it is an equilateral triangle here and say this is the equilateral triangle और this is the x-axis here यह y-axis this is the x-axis here बागी के कुछ से particles कहां पर रखे है उसके बारे मैं नहीं सुझे के जाता है but the side is equal to 1 meter लेगा इन्होंने इसको लेबल किया है as O, B, C this is O, T, C अब यह और इस यह origin अगर है तो उसके coordinates किते रहेंगे it will be 0, 0 इसके coordinate y coordinate will be 0 और यह रहेंगा 1, 0 मुझे अभी x coordinate निकालना है यह 1 meter है तो this will be equal to half meter which is equal to 0.5 तो इसका x coordinate बनेगा 0.5 अभी हमने निकाला था this distance BD is equal to BD upon OB is equal to sin of 60 degrees इसके रहेंगे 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 I know किता 60 degrees है so we have this BD is equal to OB into sin of 60 this is 1 into root 3 by 2 तो यह जो height है it is equal to root 3 by 2 तो उसका y coordinate क्या बन गया the y coordinate has become equal to root 3 by 2 so I want to get the coordinates center of mass डिकाला बहुत सिंबल हो रहा है M1, M2 and M3 अईसा नाप्ठ है यह है M1 this is M2 और यह है M3 so well now it is M1, M2 and M3 बचसा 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 बनाफ़्ेने गाँ बचसा बनाफ़्ेने प्राफ्टो यह हैं let us see otherwise you will find the y coordinate m1 plus m2 plus m3 so y is equal to m1 which is 1 kg y1 is equal to 0 that is equal to mass is 2 x coordinate is 0.5 mass is 3 and the x coordinate is 1 upon the total mass 1 2 plus 3 so y is equal to 0 plus 1 plus 3 upon 6 which is 4 upon 6 which is 2 by 3 so the answer well many have per x coordinate liah this is x coordinate in fact I will make the changes here itself y coordinate liah peh 0 hai y coordinate is again equal to 0 so it is 3 multiplied by 0 rai or yahan ka y coordinate hai root 3 by 2 so let's see what we get here so y is equal to 0 root 3 plus 0 upon 6 so that is equal to root 3 by 6 x the y coordinate aap to make the x content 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 aap to get the result so well for number 127 hai this is the mass of the individual block is equal to m it is a center of mass aap to make the yaho or you have dedicated by symmetry 1st box 2nd and 3rd yaha central mass do the right मैं यहां बेलिख ले दाँ, center of mass of 1, 2 & 3 is at center of 2. फिर से, center of mass of 8, 9, 10 is at center of 9. So at this point 2, the mass which is located is taken as 3 times m, this is also 3 times m, reason मैं बता देता हूँ, तीन ब्लॉक का मास है, इकल तु 3m, So, this is center of mass of the 3 blocks, तो यहां पे मास किता हैं 3m, यहां पे मास किता हैं 3m, तो यहां पे मास किता हैं, यहां पे मास किता हैं, यहां पे 3m, I will just draw this diagram here, At this point 2, मास 3m है, At this point 6, मास is equal to m, And at point 9, मास is equal to 3m, तो इसका मत्रब यह होता है, 6 is center of mass of 3m, and m, and 3m, यह point number 2 है, यह 6 है, यह 9 है, यहां पे मास किता हैं 3m, यहां पे 3m और यहां पर m, तो फिर से बाई सिमेट्री, यह सब का मास, जो है 3m, m, and 3m, इसका मास कहां पनाएगा, at the center of 6, यह बन के बाद, So, this total mass here is equal to 7m, So, looking at this direction यह, यहां मैं मास किता है, is equal to 7m, और एक बाद देख ली जाएगा, यह बनाएगा, यह बनाएगे यह पाद, साथ, यह तिम पादिकल, चार, पाद और साथ. center of mass of 4 5 and 7 is at center of 5 the center of 5 where mass kitta रहेगा it will be equal to 3 just let me repeat this part here a 2 or 3 center of mass of 1 2 and 3 is at 2 2 पर रहेगा तो महां mass kitta रहेगा रहेगा 8 9 10 center of mass mass of 8 9 and 10 is at 9 वहां पर 3 M आखेगा यहां पर 3 M यहां पर M यहां पर 3 M तो इसका center यहीं करेंगा at 6 तो आप total mass kitta होगे 7 so at the center of 6 mass kitta है 7 M बच्चे रहेगा यहां पर 3 M 4, 5 और 7 by symmetry cm of 4, 5 and 7 is at center of 7 center of 5 that is equal to 3 M तो center of mass अगर अगर निकाल रहे हैं को to get the center of mass तो यहां पर ultimately क्या हो गया है 7 M यह इसको कर मैंने original लिया तो यह distance आता है 1 cm तो mass of 7 M is located at one centimeter definitely from the original and mass 3 M is located at to get the center of mass पर लेकों का this is M1 X1 M2 X2 upon total mass which is M1 plus M2 तो X is equal to M1 M1 में ले तो 3 M लेता हूँ मैं X coordinate कित तर 0 है तुसा 7 M लिया X coordinate is 1 और यह रहेंगा 3 M plus 7 M so X is equal to 7 M upon 10 M so that is equal to 0.7 centimeters to your center of mass तो आपका center of mass काहाँ परेंगा 0.7 centimeters from the origin धान दीजाएं पहाँ पर precisely क्या हुआ देख ली जाएंगा 7 M is is at the center of 6 center of 6 सा लही है होगया तो इसका distance किलता होगया एक centimeter और 4, 5 और 7 उसका center पर्च प्याएंगा इसका center of 6 is at the original and it is zero होगया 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 तो 7 M is located at 1 centimeter from the origin और precise कर लेता हूँ मैं अलों X axis कर लिए होगया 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 और 3 M कहाँ मैं located है? अज़े जहोगया है तो सिर्फ दो पार्टिकस लोमना में होगया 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 है इसको माँ कर लेता हूँ as m2 तो वहाँ पर मैंने किता लिखा m1, 3m into 0, m2 is equal to 7m into 1, एक centimeter है उसका upon this, so you get the result.